हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GK trick with Desi Tarika में। दोस्तों, आज मैं आपके लेकर आया हूँ उपकरण तथा उनके कार्य का पार्ट फाइव। दोस्तों, अगर आपने पहले पाँच चार पार्ट इस वीडियो के इस टॉपिक के नहीं देखे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पहले उन्हीं टॉपिक को देखें और फिर उसके बाद ही इस वीडियो पर आए। तो दोस्तों चलते हैं। सबसे पहला है हमारा काइमोग्राफ, यानी कि विभिन्न शारीरिक गतिविधियों जैसे ब्लड प्रेशर, मांसपेशियों के संकुचन, उसके जो ग्राफ होता है उसको बनाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। अच्छा दोस्तों, देखते हैं इसको कैसे कोरिलेट करते हैं। एक आदमी होता है, ठीक, वो क्या होता है, बीमार हो जाता है, तो वो डॉक्टर के पास जाता है, ठीक है, यानी कि उसका क्या होता है, ब्लड प्रेशर हो जाता है उसको, यानी कि प्रॉब्लम होती है, फिर उसको उसकी तबीयत ख़राब रहती है। तो जैसे ही उसकी तबीयत ख़राब होती है वो डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर थोड़ा सा क्या होता है, मजाकिया होता है, और वो क्या कहता है फिर सुनिएगा डॉक्टर की जुबानी, काइमो यानी कि मो का, मो का बनता है ना, मो का। तो डॉक्टर कहता है उसको, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे आपका ब्लड प्रेशर कितना रहता है, ठीक है। तो दोस्तों इसको ऐसे रिलेट करेंगे। अगला चलता है लक्स मीटर। लक्स मीटर से आपको पता होगा, यानी कि लक्स, लक्स की साबुन आती है, ठीक है। और जो लड़कियां यानी कि जो सेलिब्रिटीज़ वगैरह होती है, जो ऐड करती हैं, वे क्या होती है, बहुत ही सुंदर होती है। यानी कि होता क्या है, उनके चेहरे पर एक प्रकाश रहता है, ठीक है, और उनका प्रकाश इतना तेज होता है कि कोई भी लड़का अगर पहली बार उसको देखे तो हमेशा ज़िंदगी भर उसको याद रखता है, ठीक है ना। तो लक्स मीटर यानी कि प्रकाश की तीव्रता मापने वाला यंत्र। अगला आता है लीसी मीटर। लीसी, लीसी मीटर यानी कि वास्तविक वाष्पो उत्सर्जन मापक यंत्र। यानी कि आपको पता होगा जो वाटर होता है, यदि उसे हम हीट देना स्टार्ट करते हैं, यानी कि उसमें आग देते हैं नीचे, तो ये क्या होता है, वाष्प होना स्टार्ट हो जाता है धीरे धीरे।
ठीक है, यानी कि धीरे धीरे, यानी कि सीली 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 लीसी यानी सीली, इसका उल्टा कर देंगे तो क्या होता है, सीली सीली क्या होगा, वो वाटर जो है वाष्प बनकर उड़ जाएगा। तो दोस्तों अगला चलते हैं मैग्नेटोमीटर, यानी कि मैग्नेट, मैग्नेट यानी कि चुंबकीय, और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और दिशा यानी कि उसकी डायरेक्शन एंड उसकी स्पीड को मेज़र करने वाला डिवाइस ही क्या होता है, मैग्नेटोमीटर। अगला आता है माइक्रोफोन, यानी कि ध्वनि ऊर्जा को क्या करता है, ये विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। आपने देखा ही होगा माइक्रोफोन, उसमें क्या होता है, हम बोलते हैं, ठीक है, तो होता क्या है, जैसे ही हम बोलते हैं तो वो एनर्जी यानी कि आपकी साउंड एनर्जी मक्के इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, अगला चलते हैं माइक्रोटोम। दोस्तों माइक्रोटोम का यूज़ किस लिए किया जाता है, माइक्रो यानी कि माइक्रो मीन्स बहुत ही सूक्ष्म, यानी कि बहुत ही सूक्ष्म सूक्ष्म यानी कि छोटे छोटे पार्ट करने के लिए। जैसे आपने देखा होगा हम, अ, संतरा वगैरह काटते हैं, यानी कि सेब वगैरह, एप्पल वगैरह कुछ भी, तो क्या करते हैं हम उसके स्लाइस बनाते हैं, और तो जैसे ही उसके स्लाइस बनाते हैं तो उनसे भी यदि हमें छोटे छोटे और भाग करने हों तो हम किसका यूज़ करते हैं, माइक्रोटोमे का। यानी कि इसमें माइक्रोटोमे में किसका यूज़ किया जाता है, कांच के ब्लेड तथा डायमंड ब्लेड, हीरे का जो ब्लेड होता है। जैसे आपने देखा होगा कांच को काटने के लिए बहुत ही सूक्ष्म काटता है वो हीरा जो होता है ना। अगला आता है नेफोस्कोप, यानी कि बादलों की ऊंचाई, वेग और गति की दिशा मापने वाला यंत्र। दोस्तों एक लड़का होता है, ठीक है, उसको क्या होता है, कल उसको दिल्ली जाना होता है, ठीक है, तो वो क्या करता है, और उस टाइम पे क्या होता है कि बारिश का सीज़न चला हुआ था, तो क्या करता है कि भाई पता नहीं अब कल बारिश आएगी नहीं आएगी, तो वो क्या करता है, वो मौसम विभाग वालों से क्या करता है, नेफो यानी कि फ़ोन है, नेफो मतलब फ़ोन है, ठीक है, तो फ़ोन करके पूछता है मौसम विभाग वालों से कि भाई कल को बारिश आएगी या नहीं आएगी, ठीक है। तो उससे क्या पता चलता है कि उसकी बादलों की ऊंचाई पता चल जाएगी, वेग और गति की दिशा, ठीक है, यानी कि सारी की सारी चीज़ मौसम की विभाग की जानकारी उसको मिल जाएगी कि कल बारिश आएगी या नहीं आएगी, ठीक है। अगला आता है पेरिस्कोप, यानी कि ओट या आवरण में रहते हुए प्रेक्षक को अपने आसपास की वस्तु देखने में हेल्प करना। यानी कि इसका मतलब क्या है, ओट, ओट मीन्स क्या होता है, जैसे मान लीजिए बारिश आ रही है तो आपको शेल्टर लेने के लिए एक किसी ना किसी जगह पे रुकना पड़ता है, ठीक है।
तो होएगा क्या, मान लीजिए सामने से गाड़ी आ रही है तो आपको दिख जाएगी, लेकिन अगर कोई गाड़ी मोड़ से आ रही है तो वो आपको दिखाई नहीं देगी। तो प्रेक्षक को अपने आसपास की वस्तु देखने में हेल्प करना, तो ये उसी को हेल्प करता है, यानी कि जो चीज़ सामने नहीं है लेकिन फिर भी ये देख सकता है इसकी हेल्प से। अब इसका दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे पनडुब्बियाँ वगैरह होती है जल में, तो उनकी इस इस स्कोप की हेल्प से क्या करते हैं, मान लीजिए कोई सतह पर व्यक्ति खड़ा हुआ है, ठीक है, यानी कि समुद्र के सरफेस पर, तो पनडुब्बी में उसकी हेल्प से हम उस व्यक्ति को पानी के अंदर रहते हुए भी देख सकते हैं, यानी कि जो चीज़ हमारे सामने नहीं है लेकिन हम फिर भी उसको देख सकते हैं इस चीज़ स्कोप की हेल्प से। दोस्तों अगला आता है फोनोग्राफ, यानी कि ध्वनि की रिकॉर्डिंग करने में तथा पुनरुत्पादन। पुनरुत्पादन यानी कि पुनः उत्पादन, यानी कि दोबारा सुन सकते हैं हम उसको, ठीक है। फ़ोन मतलब फ़ोन का तो आपको पता ही होगा, फ़ोन में ध्वनि होती है, रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं हम साउंड को, है ना। अगला आता है फोटोमीटर, यानी कि प्रकाश की तीव्रता मापने वाला यंत्र। फोटो यानी कि जब हम, आपने देखा होगा फ्लैश लाइट जलती है जब हम फोटो खींचते हैं कैमरे में, तो एक फ्लैश लाइट होती है जो कि क्या करती है, जिससे प्रकाश निकलता है, और उस प्रकाश की तीव्रता मापने वाला यंत्र ही फोटोमीटर होता है। दोस्तों अगला आता है पोटेंशियोमीटर, यानी कि ये क्या करता है, ये किसी भी सेल की ईएमएफ यानी कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को मेजर करता है। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यानी कि विद्युत वाहक बल। इसमें होता क्या है, विद्युत वाहक बल क्या होता है, मान लीजिए कि कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, उसके द्वारा हम क्या करते हैं, उससे एक ऐसा फोर्स लगाते हैं कि उसमें क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाती है, यानी कि एनर्जी क्रिएट हो जाती है उसमें, उसी को क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको भी ये वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो का लिंक आपको यानी कि पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।